तरह भी आपर निए उन्हाइद कर दो एख जुश्चन को पूछना है या पूछना जार यह लड़की के से पठाते है याँ क्या तु कबसे सुना रही है अरे जब से वो Not bad अरे लड़की पठाने का तो पूरा अल्गोरिदम के यार pen paper ले और लिख Start Step number one Selectify एक खुब सुरत पड़ी लिखी लेकिन कम अकल वाली लड़की को ढूंडो उसके आप ना कान मौ सब अपनी अपनी जगा पर ही हो फिर पता करो उसे बॉइफरेंड है या नहीं अगर है अगर नहीं है Wonderful फिर तु पता कर कि वो हस्टलाइट है या लोकलाइट देख बेटा लोकलाइट के चक्कर में मत पढ़ना उसको पटाने को बहुत पापड़विल में बढ़ते हैं अगर वो हस्टलाइट है तो फिर तु बनाएगा लड़की पटाने का बजट तेरी लड़की किस कैटेगरी की है तेरी लड़की कितने में पटेगी मैकडानल्स का बर्गर या दुरुआंपूर का वड़ा पाओ उसके बाद गाड़ी पे घुमने का खर्चा पेट्रोल के बिल्स, रिस्टोरेंट के बिल्स, मुवी टिकेट्स, एकसेटरा, एकसेटरा, एकसेटरा इन सब का एगव एस्टिमेट बना फिर देख, वो लड़की परवडेबल है कि नहीं इस परवडेबल फिर आएगा लड़की पटाने का प्रोसीजर दिन में तू जो चाहेगा लेकिन रोज सुबह आठ से दस और शाम को छे से आठ तुझे गर्स उस्टल के सामने हाजरी लगानी है बोले तो लगानी है रोज रात को घंटो तक फोन पे बाते अबे हर दो मिनिट बाद अगर तू फोन काटेंगा तो लड़की समझ जाएगी तू चिंदी चोड़ है नेक्स एपिसोड में अभी ये प्रोसीजर पंद्रा भीस दिनों तक फॉलो कर देन कम्स दडी डे प्रपोस अब प्रपोस करने के लिए एक रोमांटिक इवनिंग हो, कैंडल लाइट डिनर हो चॉकलेट, केक्स, पेस्ट्रीज, रोज़स everything just so perfect लेकिन बटा एक चीज़ का खास द्यान रिखना प्रपोस बिल पे करने के पहले करना अगर वो तुस्ते कहती है कि हम तो सिर्फ दोस्त हैं मैंने तुम्हें उस नजर से कभी देखा ही नहीं in short, अगर वो तुझे दोस्ती और भाई चारे की मिले जुली बेल खिलाती है तो हाथ दोने के बहाने उट ले और फूट ले अगर वो कहती है कि मैं तुम्हें सोच के कल बताऊंगी तो इसका मतलब है तेरी बात बन गई लेकिन अगर उसने इमिजिटली हाँ कह दिया तो तू उसका पहला वोईफन लिया इस प्लेशों से कई गाड़ी अजर चुकी है और आगे भी घुजरती रहेंगी अब रपोस करने के बाद कुछ लड़को घुमाओ फिर आओ देन गो बाएक तो स्टेप नमबर वन अगर प्लेशों सेलेक अनल न्यू फीमेल दिस इस अन इंफिनाइट लूप लड़की को ढूड़ो उसे पटाओ उसे डूड़ो पटाओ घुमाओ समझ गया लेकिन ये कैसे पता चलेगा इस लड़के तुझे लाइन दे रही है की नहीं उसका भी एक ठियारम है इसका मतलब है कि लड़की अगर तुझे दो इंच की दूरी पर खड़ी है तो वो तुझे पसंद करती है अगर वो बीस इंच की दूरी पर खड़ी है तो वो तुझे अच्छा दोस्त मानती है और अगर वो पचास इंच की दूरी पर खड़ी है तो सब्मिशन पास आये हैं इसलिए मिलने आई है मैं पाप जा रहा हूँ तुम आपना ना वाद में